ओ my God इतना ज़्यादा क्लीन skin, इतना ज़्यादा गोरापन। अरे भाई, इतना तो नहीं चाहिए, एटलीस्ट आपकी skin पर एक्चुअल कलर आ जाए, हमारे लिए तो वही बहुत है। हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक वाइट फेस पैक जो कि आपकी skin के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। नॉट एग्जैक्टली लाइक दिस कि इतना आपको वाइट कर देगा, बट येस आपकी पूरी skin को बहुत ही अच्छे से क्लीन कर, आपकी skin टोन से सारे मैल और गंदगी को रिमूव कर, आपकी skin को आपके एक्चुअल टोन में लाकर क्लीन कर देगा। तो चलिए फेस पैक रेडी करते हैं। वीडियो अच्छी लगे दोस्तों, मेरी मेहनत अच्छी लगे लाइक ज़रूर कीजिएगा। इसके लिए आपको लेने हैं rice, two to three teaspoon लिया था मैंने और उसको दो घंटे के लिए पानी में सोक किया। दो घंटे बाद वो अच्छे से फूल जाएंगे तो उनका विद वाटर, जिस पानी में हमने भिगोया था उस समेत आपको एक अच्छा सा पेस्ट बना लेना है। अब इस पेस्ट को अच्छे से छान लीजिए, जो एक्स्ट्रा चावल है वो रह जाएंगे और जो इसका वाटर है वो अच्छे से ड्रेन हो जाए, यानी कि छन जाए, ठीक है। अब इसमें आपको डालना है सोप क्रश करके, यानी कि कस, कद्दूकस करके थोड़ा सा। तो मैंने यहाँ पर निविया क्रीम सॉफ्ट लिया है, आपके पास डव है या कोई भी सोप है उसको आप थोड़ा सा क्रश करके इसमें ऐड कर लीजिए, ठीक है। क्वांटिटी अप्रॉक्सीमेट टू टीस्पून रखना, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा ही सोप हमें चाहिए। अब इसमें आपने डाल देना है और साथ ही साथ इसमें हम डालेंगे हमारा तीसरा इंग्रेडिएंट, उसको आपको इसकी बिल्कुल नहीं करना, आपकी बॉडी को एकदम चमका देता है, सारा मैल काट देता है, जो कि है lemon. जी हाँ, आधे नींबू का रस इसमें ऐड करना बिल्कुल ना भूले, बहुत ही अच्छे से काम करता है यार, वाव इफेक्ट आता है, वाव इफेक्ट यानी कि, ठीक है। अब इसको आपने क्या करना है, इसको अच्छे से पकने के लिए रख दीजिए। जब तक इसकी क्रीम टेक्सचर यानी कि लाइक दिस, इस टाइप का कुछ इसकी कंसिस्टेंसी नहीं आ जाएगी तब तक आपको इसको पकाना है। बनाने में पता है मुझे पाँच से छः मिनट लगे थे सिर्फ और सिर्फ पूरी रेमेडी को प्रिपेयर करने में। अब इसे क्या करना है, आप स्टोर करके रख लो एक बार के लिए। जैसे ही आप नहाने जाओगे इसको अपने साथ लेना और अपनी पूरी बॉडी पर अप्लाई करना, लाइक थोड़ी देर के लिए छोड़ देना, पाँच मिनट दस मिनट काफ़ी है। उसके बाद आप सोप से रिमूव कर लेना। आ, एक ही बार में इसका Result है दोस्तों बहुत ही अच्छा, ना कि सिर्फ आपकी skin से मैल को रिमूव करता है। आगे मैंने आपको इसको लगाकर दिखाया है, बट मैं आपको बता रही हूँ कि ना कि सिर्फ ये आपकी skin से मैल को रिमूव करता है, बल्कि अगर आपकी skin पर स्पॉट्स हैं, यानी कि अगर आपकी skin पर स्पॉट्स हो चुके हैं, ये उन्हें भी लाइट करता है। पेस्ट आपकी skin damage को रिपेयर करता है, आपकी skin की इलास्टिसिटी इंप्रूव कर आपकी skin का कोलेजन बढ़ाता है, साथ ही साथ आपकी skin को हेल्दी रिंकल फ्री बनाने में, आपकी skin को वाइटन अप करने में, मैल उतारने में बहुत तेज़ी से वर्क करता है। साथ ही यही प्रॉपर्टीज़ lemon में भी हैं आपकी skin को अच्छे से क्लीन करने की। और सोप, सोप में तो प्रॉपर्टीज़ होती ही हैं क्लीनिंग की, तो इन तीनों चीज़ों का मिक्सचर गजब का वर्क करता है आपकी skin पर। एक बार ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक करना ना भूलें। Thank you so much guys for watching my video. Bye bye.